Hello friends, welcome back to our channel. आज भी हम लोग यहाँ पे bank Nifty में लाइव मार्केट में Live Trade करने वाले हैं। कुछ ना कुछ हमेशा हम लोग रोज सीखने वाले हैं। तो फिलहाल हमने अभी तक कोई ट्रेड नहीं लिया क्योंकि हमने अभी तक सेटअप आइडेंटिफाई नहीं किया है। अभी ट्रेड लेने के लिए हमें कहाँ पे जाना होगा, सबसे पहले हमें रहेगा Bank Nifty का चार्ट। ठीक है, जैसे हम लोग चार्ट देखेंगे, चार्ट देखने के बाद हमें आइडिया आ जाएगा कि Bank Nifty ओपन कहाँ पे हुआ है, Bank Nifty का सपोर्ट कहाँ पे बन रहा है, Bank Nifty का रेजिस्टेंस कहाँ पे बन रहा है, और उसके बाद में ट्रेड ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए लगभग तीन चार मिनट ऑलमोस्ट हो चुके हैं Bank Nifty को ओपन होने के बाद, और यहाँ पे गैप डाउन ओपन हुआ है मार्केट। माइट भी दो सौ तीन सौ पॉइंट्स गैप डाउन हुआ है। यहाँ से अपसाइड मोमेंटम हमें देखने भी मिल सकती है, वो अलग सी बात है। ठीक है, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले जो कॉल हम लोग को ख़रीदना है, अगर हम लोग यहाँ पे कॉल खरीदने वाले हैं तो उससे पहले ऐड भी करके रखना और यहाँ पे वो विंडो हमें ओपन भी रखनी है। ठीक है, जनरली मैं दो लॉट के साथ ही ट्राई करता हूँ। अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, आप अगर मार्केट में नए हैं तो I prefer आप एक लॉट के साथ ही ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे देखिए पिवट पॉइंट स्टैंडर्ड का जो इंडिकेटर है वो हमेशा हमारा ऑन होता है। ठीक है, हमेशा हमारा ऑन होता है। तो यहाँ पे सपोर्ट थ्री पे ये एक सपोर्ट बना रहा है, और अगर यहाँ पे सपोर्ट ऐसे ही बनता है तो हम लोग यहाँ पे कॉल सेट एक ट्रेड ले सकते हैं, क्योंकि सपोर्ट है यहाँ पे, इसे ब्रेक करना होता नीचे आता तो कभी का नीचे जाता, लेकिन गया नहीं अभी तक। जो पहले एक मिनट की कैंडल बनी है वो ढाई सौ पॉइंट के आसपास बनी है, इसकी फिफ्टी परसेंट होती है लगभग सवा सौ पॉइंट के आसपास। तो मैं क्या करूँगा, वो सवा सौ पॉइंट की जो लेवल है उसे पहले मार्क करूँगा, वो पहला हमारा इनिशियल टारगेट होने वाला है। वहाँ तक मुझे लगता है कि एक रिट्रेसमेंट आने के चांसेस है। ठीक है, वहाँ तक एक रिट्रेसमेंट आ सकता है और हमारा टारगेट भी माइट भी वहाँ पे जाते ही ख़त्म हो सकता है। तो यहाँ पे देखिए हमने जो कॉल हमें ख़रीदना है, हमने ऑलरेडी विंडो ओपन रखी है और दो लॉट मैंने ऑलरेडी यहाँ पे सिलेक्ट किए हैं और बाइंग भी मैं आपके सामने ही करने वाला हूँ। तो यहाँ पे देखिए ये सपोर्ट जो बन रहा है वो काफ़ी अच्छा बन रहा है। ये जो ग्रीन कैंडल अभी हमें देख रही है वो थोड़ी सी जो है हमें स्ट्रॉन्ग लग रही है, तो हम लोग इस पर अभी बाई करेंगे। दो लॉट हमने बाई किया। मैं माफ़ी चाहता हूँ, हमारा जो इंटरनेट है वो काफ़ी स्लो है आज और उसके वजह से थोड़ा सा इशू चल रहा है। तो यहाँ पे देखिए हमने बाइंग की है थ्री ज़ीरो सेवन के आसपास, ठीक है, और लगभग इसकी लास्ट ट्रेडेड प्राइस भी लगभग उसी के आसपास चल रहा है, दस पंद्रह पॉइंट्स नीचे आ चुका है। तो सबसे पहले हम लोग जाएंगे कहाँ पे, चार्ट पे। मैंने हमेशा आपको बताया कि जैसे आप ट्रेड लेते हो आपको चार्ट देखना है, क्योंकि देखिए चार्ट अगर आपको पढ़ना आ गया कि देखिए हमने जो ट्रेड ली है माइट भी सक्सेसफुल हो सकती है, नहीं हो सकती है, हमें चार्ट पे पता चलता है। अगर आप प्रॉफिट एंड लॉस देखते रहोगे तो आप जो है आपको जो ज़्यादा प्रॉफिट होने वाला है आप पहले ही बुक कर लेते हो, और आपको stop-Loss पता है आपको क्या है, थर्टी पॉइंट्स, ठीक है, थर्टी टू फोर्टी पॉइंट्स आपको मार्केट को देना ही होता है। ऐसा नहीं है कि विदाउट stop-Loss कोई ट्रेडर यहाँ पे आए और डेली प्रॉफिट करके जाए, ऐसा नहीं है।
तो यहाँ पे देखिए हमने माइंड में ऑलमोस्ट जो है ट्वेंटी टू थर्टी पॉइंट का स्टॉप लॉस रखा है, फिफ्टी पॉइंट्स का जो है यहाँ पे टारगेट रखा है। ये जो लेवल है ये काफ़ी क्रूशियल लेवल है जो हमने मार्क की है और अगर इस लेवल के अपसाइड चला जाता है bank Nifty तो अप ट्रेंड हमें काफ़ी अच्छी तरह से देख सकते हैं। कहाँ तक, वो पी के लेवल तक, मतलब चालीस हज़ार छः सौ तक मार्केट जा सकता है। तो यहाँ पे देखिए मोमेंटम कितना बड़ा आ रहा है, ठीक है, मोमेंटम इतना बड़ा आ रहा है कि जैसे कि आप बोल सकते हो तीस चालीस पॉइंट ऐसे ही यहाँ पे घूम रहे हैं। अगर कोई दूसरा नॉर्मल ट्रेडर होता तो वो तीन हज़ार पे बुक भी कर गया होता, ठीक है, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है, हमें हमारा टारगेट को फॉलो करना है। और यहाँ पे देखिए वो चार्ट हमें हमेशा देखना है। गलतियाँ जो हम लोग कहाँ पे करते हैं, चार्ट को नहीं देखते। चार्ट को हम लोग अगर नहीं देखेंगे तो डेफिनेटली हमारा यहाँ पे नुकसान हो सकता है। तो चार्ट हमेशा ऑन रखिए, चाहे तो आप मोबाइल से भी ट्रेड कीजिए, देखिए आपका प्रॉफिट कितना, लॉस कितना है। अगर आपको लगता है कि चार्ट में काफ़ी बड़ी कैंडल बन चुकी है, आपको एग्जिट लेना है, तो आप वैसे भी कर सकते हो। जनरली यहाँ पे देखिए कैंडल जो है ये स्ट्रॉन्ग बनती जा रही है और इसी कैंडल में देखिए हमारा टारगेट भी कंप्लीट हो सकता है, माइट भी यही कैंडल पे। तो ये देखिए ये और एक लेवल मैंने आइडेंटिफाई की है, इस लेवल से अगर अपसाइड चला जाता है तो देखिए हमारा प्रॉफिट तो ऑलमोस्ट तीन साढ़े तीन हज़ार के आसपास चला गया है। एक मोमेंटम हमें यहाँ पे मिल चुका है। हमें अभी क्या करना है, नॉर्मली जो है ऑर्डर को एग्जिट करना है। यहाँ पे माइट भी हमारे फिफ्टी पॉइंट्स तो हो चुके हैं, कितने फिफ्टी पॉइंट्स ऑलमोस्ट हमारे हो चुके हैं। अभी जितने भी आगे हमें मिलेंगे वो हमारा एक्स्ट्रा बोनस होने वाला है। तो जनरली हमें ये नहीं देखना है, ये गलतियाँ जो मैं आपको बताता हूँ आपको नहीं करनी, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आपको जो करना है यहाँ पे चार्ट पे करना है, ठीक है। चार्ट पे देखिए अगर उस लाइन को क्रॉस कर देती है Bank Nifty जो हमने यहाँ पे ड्रॉ किया, तो हमें अपसाइड की ट्रेड यहाँ पे मिल सकती है या अपसाइड की ट्रेंड यहाँ पे मिल सकती है। लेकिन जनरली काफ़ी सब्सक्राइबर, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप, मेरे भी कभी कभी गलती होती है कि हम लोग क्या करते हैं, हम लोग चार्ट को छोड़ के इस, इस लेवल पे आते हैं, यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे देखते हैं कि कितना प्रॉफिट कितना लॉस होने वाला है। तो यहाँ पे देखिए हम, हम लोग यहाँ पे अपना जो प्रॉफिट है वो बुक करने वाले हैं। हमने चार्ट अभी तक देखा नहीं है, ठीक है, ये हमारी गलती है, हमने यहाँ पे चार्ट देखा नहीं है, हमने यहाँ पे ऑर्डर प्लेस कर दिया और माइट भी यहाँ पे हमारी ऑर्डर जो है एग्जीक्यूट भी हो चुकी है। लगभग फाइव थाउजेंड के आसपास जो है हमारा प्रॉफिट चला गया था। ये देखिए फोर सेवेंटी फाइव, ये क्या हो चुका है, फोर फाइव फिफ्टी सिक्स हंड्रेड बाबा देखिए, ठीक है, देखिए आपने आपकी गलती देखी, मेरी भी गलती देखी, क्या हो गया, हमने निकाल दिया थ्री नाइन्टी पे और मार्केट देखिए कहाँ पे गया, सिक्स हंड्रेड तक चला गया वो ऑप्शन प्राइस सिक्स हंड्रेड तक। क्योंकि गलती हमने यहाँ पे की कि हमने वो चार्ट नहीं देखा, हमने यहाँ पे सिर्फ जो है प्रॉफिट देखा। आप बोल सकते हो हमें थ्री हंड्रेड पॉइंट्स और मिल जाते हैं, दो लॉट थे हमारे, मतलब एटलीस्ट हमें और दस से पंद्रह हज़ार का प्रॉफिट हो जाता। कितना, दस से पंद्रह। अभी देखिए वो लास्ट ट्रेडेड प्राइस कितनी हो चुकी है, फाइव सेवेंटी, फाइव नाइन्टी ये मोमेंटम होता है दोस्तों, ये मोमेंटम ही आपको कैच कैप्चर करना होता है और ये मोमेंटम में आपको प्रॉफिट कमा के मार्केट से निकल जाना होता है। माइट भी ये आपको सीख होगी, मुझे भी सीख होगी, जब भी हम लोग नेक्स्ट टाइम ट्रेड करेंगे हम लोग चार्ट को देखेंगे और चार्ट को देख के ही एग्जिट ले लेंगे। तो यहाँ पे देखिए वो लास्ट ट्रेडेड प्राइस कितनी है, सिक्स ट्वेंटी फाइव तक चली गई थी। तो अभी आ, बात करके कोई मतलब नहीं है क्योंकि ऑलमोस्ट जो है हमारा मोमेंटम हमने मिस कर दिया है। हमने जो डेली का डिसिप्लिन है फिफ्टी सिक्सटी पॉइंट्स उससे ज़्यादा भी ज़्यादा ही कमाए हैं। अभी जो भी होगा मार्केट में वो अभी हमारे हाथ में कुछ नहीं है। हम अभी यहाँ पे फिर से ट्रेड लेंगे तो माइट भी फंस सकते हैं क्योंकि अपसाइड से एक रिजेक्शन भी आ सकता है, माइट भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन अभी हमें यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे हमें स्टॉप होना है। तो बुरा क्यों लग रहा है, क्योंकि हमने जब ट्रेड एग्जिट लिया तभी चार्ट को नहीं देखा और यहाँ पे जो है अच्छा खासा मैं बोल सकता हूँ आपका एक मुझे वीकली टारगेट मुझे जो है वो यहाँ पे मेरे से मिस हो गया। माइट बी फिफ्टीन थाउजेंड और मुझे यहाँ पे मिल जाते अगर मैं प्रॉपरली ट्रेड चार्ट को देख के करता तो। तो और कुछ बात नहीं दोस्तों, जाने दीजिए, आज का जो दिन हो गया हो गया। नेक्स्ट टाइम से याद रखना आपको क्या करना है, आपको चार्ट देख के ट्रेड को एग्जिट लेना है। तो आज के लिए इतना दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना ना भूले, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे with new trade new strategy, तब तक के लिए जय हिंद।